जब GST लागू हुई, जब देश में आटा मिलता था तेईस रुपए प्रति किलो, आज उसकी कीमत है अट्ठाईस रुपए प्रति किलो। और सबका सोर्स भी दे रहा हूं मैं। जब GST लागू हुई, जब 400 ग्राम दही की कीमत थी 24 रुपए, आज उसकी कीमत हो गई 40 रुपए। जब GST लागू हुई, जब घी का भाव था 500 रुपए प्रति किलो, आज घी मिल रहा है साढ़े छह सौ रुपए प्रति किलो। जब GST लागू हुई, जब नहाने के साबुन की टिकिया का कीमत थी साढ़े सोलह रुपए, आज डबल हो गई तीस रुपए। डिटर्जेंट की कीमत थी साठ रुपए प्रति किलो, आज है सौ रुपए प्रति किलो। कॉटन शर्ट जो रेडीमेड जो हम आप जैसे लोग, हम जैसे लोग पहनते हैं, उसकी नॉर्मल एवरेज प्राइस थी साढ़े पांच सौ रुपये प्रति यूनिट, आज हो गई सात सौ रुपये प्रति यूनिट। चप्पल की कीमत चार सौ रुपये थी, वो आज पांच सौ रुपये में मिल रही है। <coughs> कुकिंग ऑयल जो GST लागू होने के पहले <coughs> एक सौ पांच रुपये में भी पर प्रति किलो था, आज दो सौ सोलह रुपये प्रति किलो है। और तो और गब्बर सिंह से प्रभावित होके जो गब्बर सिंह टैक्स लगाया, उस मूवी का टिकट की जो एवरेज कीमत एक सौ अट्ठाईस रुपये हुआ करती थी GST लागू होने के पूर्व, आज उसकी कीमत हो गई है दो सौ रुपया। अब कुछ लाइफ सेविंग ड्रग्स की मैं बात कर लूं, जैसे डोलो या क्रोसिन, जिसकी चौदह रुपये प्रति स्ट्रिप कीमत थी, आज बीस रुपये है। कैंसर में उपयोग आने वाली लाइफ सेविंग ड्रग जिसको हम ब्रोटोजोमाइब कहते हैं, वो ग्यारह हजार एक सौ साठ रुपये में एक इंजेक्शन लगता था, आज सत्रह हजार रुपये उसकी कीमत है। तो हमारा सवाल यही है कि सरकार के लिए कॉमनर्स के ऊपर कैसीनो कैसे हो गया? सरकार जब इतनी भयंकर इन्फ्लेशन से अर्थव्यवस्था जूझ रही है, उस समय आटे पर टैक्स, छाछ पर टैक्स, लस्सी पर टैक्स, पनीर पर टैक्स, एक हजार रुपए से कम वाली होटलों पर टैक्स, ये कौन सा इकोनॉमिक मॉडल है?